क्या आने वाले समय में फिर से small cap और meet cap में ज्यादा गिरावट देखने को मिल सकता है और क्या उसका असर small cap और meet cap के mutual fund पे भी देखने को मिलेगा मैं ऐसा statement आपके सामने क्यों रख रहा हूँ स्मॉल के और meet cap को लेके टेस्ट हुआ था उस टेस्ट में हर एक mutual fund हुष ने अपना आकड़ा investor के सामने रखा था 50% का redemption का pressure आज़े तो कितने दिन में investor का पैसा वापर शुक्ता है 25% पे कितना दिन लग सकता है तो जो यह test हुआ था अब इस test को लेके सेवी के side से एक और statement आता हुआ देखने को मिला है देखो नरायन गुपाल कृष्णन के side से यह statement आया है stress test में हमें result मिला वो अच्छा data हमें मिला जी हाँ उस data से हम बहुत कुछ कर शकते हैं अब बहुत ऐसे investor यह पूछेंगे कि यह नरायन गुपाल के शुन कौन है यह सेवी के old time member है जी हाँ और इनके side से statement आया है कि जो यहाँ पे stress test हुआ था उसमें हमें data तो अच्छा खासा देखने को मिला exact data मिला लेकिन उस data से हमें बहुत ज्यादा benefit नहीं हुआ जी हाँ सिर्फ stress test से हमें यह जानकारी मिला कि किस mutual fund में कितना risk देखने को मिल रहा है लेकिन क्या वाकई में अगर market में कुछ ऐसा pressure हुआ market में यहाँ पे selling का pressure बढ़ा तो हम इस stress test से investor के risk को कम कर सकते हैं कहने का मतलब यह है कि सिर्फ आकड़े हैं हमारे पास उस आकड़े से हम risk को समझ सकते हैं हमने यहाँ पे customer के सामने risk के factor को रखा है लेकिन अगर देखा जाए तो अगर बहुत ज्यादा selling का pressure आ गया तो यह आकड़े रखे के रखे रह जाएंगे इस आकड़ों के साथ हम return investor के risk को कम नहीं कर सकते हैं अब इसका मतलब यह है कि कुछ और यहाँ पे mechanism तयार किया जाए जिसके basis पे यहाँ पे small cap और meet cap में जो यह risk का factor है इसको कम किया जा सके देखा उनके यह कहना है कि जब 2022 का समय था तो उस समय 50 से 55 परसेंट डियाई और FIE का participate था meet cap और small cap में अब वो आकड़ा घटके काफी कम देखने को मिला है अब यहाँ पर आकड़ा 5% 7% का देखने को मिला है अब वहाँ पे जो अब participate percentage बढ़ रहा है वो retail investor का participate percentage बढ़ रहा है अगर ऐसे स्थिति में selling का pressure आया तो जो stress test में जो result आया है कि कोई mutual fund 25% के redemption को वह 20 दिन में complete करके देगा जब वह stock sell करेगा तो क्या उतना उसको volume available होता हुआ मिलेगा और इतना ज्यादा selling का pressure क्या market सहलेगा और क्या फिर detail investor उसको सह सकते हैं ये इस्तिति अभी भी question mark में है और ये भी कहना है कि जो ये system इतना bigger रहा है इसको कापी ज्यादा ध्यान देने की जरुमत देखो आने वाले समय में कुछ भी हो सकता है market में और ज्यादा गिरावर्ट देखने को मिल सकता है market अपने हाई से 30% पूर सकता है ऐसे में ये एडवाइज दिया गया है कि customer के सामने जी हाँ small cap or mid cap के जो risk का factor है उसको लेके awareness यहां पे लाया जाए अच्छा मैं यह नहीं समझ पाता हूं कि अगर सेवी को यह महसूस हो रहा है कि small cap or mid cap में आने वाले समय में risk काफी बढ़ सकता है और retail investors सबसे पहले यहां पे फसेंगे तो क्यों नहीं आप ऐसे mutual fund पे कुछ यहां पे boundary set कर दो या तो आप यहां पे यह सेट कर दो कि lump sum allowed नहीं है सिर्फ आप S.I.P. कर सकते हैं या फिर जैसे आपने international mutual fund पे एक boundary set कर दिया था कि lump sum का window और S.I.P. का window close करना पड़ेगा तो क्यों नहीं meet cap और small cap के mutual fund में आप वहां पे window close कर देते हो बार बार अगर आप ऐसे statement दोगे तो वाकई में जो यह particular meet cap और small cap index है उस पे दबाओ देखने को मिलेगा डीटेल investor का पैसा तब जागे नुपसान में आपको देखने को मिलेगा उसे मैसूस होता है कि exactly meet cap और small cap में return investor का यहां पे participate percentage काफी बढ़ गया लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप ऐसे से statement लेके investor के सा इसलिग meet cap और small cap यहां पे 10% 12% तो अगर ऐसे statement आएंगे तो वाकई में फिर से गिरावट हो सकता है meet cap और small cap में और अगर mechanism में कुछ changes होगा तो यहां पे meet cap और small cap पे उसका असर देखने को मिलेगा चलिए दूसरी ख़बर की तरब बढ़ते हैं लेकिन उसके पहले mutual fund related complete solution चाहिए तो आप मेरे साथ जूट सकते हैं जी हां description box में जाके पूर्वा detail चेक करें और detail के basis पे WhatsApp number के थूँ आप मेरे साथ जूट सकते हैं जो middle east में यहां पे high tension बना हुआ है यहां war start हो गया है लेकिन अब यह बहुत बढ़ा रूप लेता हुआ देखने को मिलेगा और च सक्यों बोल रहा हूं मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हुँ कि मीनिस्ट में टेंशन काफी ज़्यादा हाथ हो गया है अब इस रखता है कि मार्केट में दबाव देखने को मिले अगर मैं फ्राइडे की दिन की बात करूँ तो मार्केट पॉजिटिव था जी हाँ यहां पर निफटी, सेंसेक्स, मीड केप, स्मॉल केप इंडेक्स हर एक इंडेक्स काफी पॉजिटिव आंक्रों के साथ खुले थी दिन का दबाव जो मैंने आपको बताया कि मिडिल इस्ट में जो ये हाई टेंसन बढ़ता हुआ जा रहा है अब ये जैसे जैसे विक्राल रूप लेगा जो ये युद्ध हुआ है वैसे वैसे मार्केट पे प्रेशर पड़ता हुआ नजर आएगा मंडे के दिन इसका खासा असर होगा लेकिन अगर अगर एसेन मार्केट पॉजिटिव में खुलता है तो उसका वहां पे बैनफिट देखने को मिलेगा इंडियन स्टॉक्स मार्केट पॉजिटिव देखने को मिलेगा लेकिन अगर एसेन मार्केट पे यहां पे कुछ नेगेटिव इंपेक्ट देखने को मिला तो इंडियन स्टॉक्स मार्केट पे उसका ज्यादा असर देखने को मिल सकता है और हो सकता है कि निफ्टी जो है वहां पे एक पसंट के आसपास फिसलता हुआ ना चला है लेकिन कोई कुछ नहीं कर सकता है लेकिन अगर एसेन मार्केट पोजिटिव में खुलती है तो जो मैं यह स्टेट हुए तो यहां पे मार्केट चहरता हुआ भी देखने को मिलेगा अब इस चार्ट के तुरू समझते हैं देखो अगर अभी देखोगे तो निफ्टी यहां पे 24,366 के आसपास ट्रेट कर रही है अब यहां पे एक स्ट्रॉंग सपोर्ट जो बनता हुआ देखने को मिल रह अगर यहां पे निफ्टी इस लेवल को ब्रेक करती है तो वाकजिन में गिरा वर जादा देखने को मिल सकता है कि यहां पे मंडे के दिन और भी जो रीजन सें उसके चलते एक पसन्ट का दबाओ देखने को मिले है लेकिन अगर निफ्टी यहां पे 24,500 के लेवल को ब्रेक ब्रेक करती है तो एक्जेक्ली फिर जाके यहां पे निफ्टी जो रुकेगा तो चौबीस हजार का एक स्ट्रॉंग लेवल देखने को मिलता है अब देखो आने वाले समय ही हमें बताएगा कि आकड़े का क्या हाल होगा लेकिन अगर मंडे को गिरावट होता है तो फिर सबस से जादा वहां पर मीट केप और स्मॉल केप के इंडेक्स में गिरावट देखने को मिलेगा और और वैसे इंडेक्स में जी हां जैसे की आई टी बेस जो इंडेक्स है वहां पर भी सबसे जादा गिरावट देखने को मिल सकता है आपका क्या रहा है इस वीडियो को लेकि क कमेंट बॉक्स में जरूर आया आने वाले साय में बहुत सारे वीडियो ले कि आऊँगा एक हमबल लिक्विश तभी तक चानल को निक्री सब्सक्राइल लिक्सर तभी स्टार्ट करें फिर लेकित नए वीडियो के साथ तब तक के लिए चाहिए शबार